ब्रो, ये Deep web और Dark web में क्या फर्क है?
देखो, इंटरनेट के तीन हिस्से हैं, सरफेस वेब, Deep web और dark web. Surface web internet का वो हिस्सा है जो हमें गूगल पर सर्च करने से मिल जाता है, लेकिन कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी है जो हमें गूगल पर सर्च करने से नहीं मिलेंगी, जैसे किसी की मेल का इनबॉक्स या किसी के बैंक अकाउंट का बैलेंस। इस किस्म की सारी इंफॉर्मेशन Deep web पे रखी जाती है। यहाँ तक कि आजकल सारे गवर्नमेंट कॉन्फिडेंशियल डॉक्यूमेंट भी Deep web पे रखे जाते हैं। और Deep web का ही एक छोटा सा पार्ट है Dark web. Dark web एक ऐसी जगह है जहां तमाम गैर कानूनी काम किए जाते हैं। किसी हिटमैन को हायर करना, यहाँ तक कि एक आर्मर टैंक भी आप Dark web से खरीद सकते हैं। ये इतना आसान नहीं है, लेकिन बड़े बड़े क्रिमिनल्स यही करते हैं। चोरी किए गए क्रेडिट कार्ड्स, हर तरह की वो चीज जो आपको नॉर्मल मार्केट से नहीं मिलेगी या नॉर्मल मार्केट में वो इलीगल है। मुख्तसर ये कि Dark web एक बहुत ही खराब जगह है।
तो अगर कोई Dark web ओपन करना चाहे तो?
यार, मैं तो यही सजेस्ट करूंगा कि किसी को भी ये प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए, क्योंकि Dark web कोई अच्छी जगह नहीं है। हाँ, Deep web को सर्च करना बिल्कुल भी इलीगल नहीं है, क्योंकि मैंने पहले बताया कि बैंक अकाउंट, एम्प्लॉय डेटा या कोई भी ईमेल वगैरह जितने भी ये इस तरह की इंफॉर्मेशन है ये Deep web पे रखी जाती है। लेकिन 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 कुछ गलत देखना, कुछ गलत शेयर करना ये गलत है। देखो भाई, गलत तो गलत है। Dark web लीगल है या नहीं ये डिपेंड करता है आप किस कंट्री में इसको सर्च कर रहे हैं। और Dark web के लिए सबसे पहले आपको अपने सिस्टम में वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क यानी VPN install करना पड़ेगा। इसके बाद आपको चाहिए एक टॉर ब्राउजर, क्योंकि Dark web तक आप सिंपल ब्राउजर से रसाई हासिल नहीं कर सकते, इसमें बहुत सी रिस्ट्रिक्शंस है। जबकि टॉर ब्राउजर आपको बिल्कुल ही अनोनिमस कर देगा, उसके बाद आप डीप या Dark web तक पहुंच सकते हैं। मोबाइल पे Dark web सर्च करने के लिए सबसे पहले चाहिए आपको टॉर ब्राउजर, जो आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं, और वही एक VPN, आप कोई भी VPN use कर सकते हैं। लेकिन क्या है कि आए दिन एंड्रॉइड के नए वर्जन्स आते रहते हैं। अब टॉर ब्राउजर तो सेफ है, लेकिन जिस सिस्टम पे वो चल रहा है वो अपडेटेड है कि नहीं, ये चीज आपको खतरे में डाल सकती है। कभी कभी क्या होता है कि इमेज रीसाइज का आपको ऑप्शन दे देता है। जो लोग PC games खेलते हैं उनको इस चीज का एक्सपीरियंस हुआ होगा। इससे उनको ये पता चल जाता है कि आप कितनी बड़ी स्क्रीन पर सर्च कर रहे हैं, आपका IP address क्या है, कौन सी कंपनी का मोबाइल यूज कर रहे हैं और कौन सा मॉडल है। यहाँ तक कि आपके मोबाइल में क्या कुछ पड़ा हुआ है ये सब वो सर्च कर सकते हैं। ये तो हो गया कि मोबाइल पे यूज करना सेफ है कि नहीं। अब Dark web कितना सेफ है इस पे बात कर लेते हैं।
देखो, Dark web को कोई इदारा नहीं चला रहा, ना ही कोई वहां साइबर लॉ है, ना ही कोई पुलिस है। वहां पे सब कुछ फेक है। सबके यूजर नेम, प्रोफाइल आईडीज, हर चीज वहां फेक है। और वहां का ईमेल अकाउंट भी वहीं पे बनता है। ये जीमेल अकाउंट, हॉटमेल अकाउंट ये वहां नहीं चलते। और अगर गलती से आपने अपना जीमेल अकाउंट वहां डाल दिया तो सारा डाटा आपका वहां चला गया, फिर आपको कोई नहीं बचा सकता, बहुत बुरे फंस जाओगे। वहां की क्रिमिनल्स आपको पकड़ लेंगे। और गलती से भी आपने वहां से कोई फोटो या वीडियो डाउनलोड कर ली तो समझ लो कि आपने बहुत ही बड़ा वायरस अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लिया है। यही वजह है कि Dark web की वीडियोस या फोटोज आपको नॉर्मल इंटरनेट में नहीं मिलेंगी, कि उनकी वीडियोस ही कुछ ऐसी होती हैं कि अगर आप वो यूट्यूब पे अपलोड करेंगे तो वो यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइन के खिलाफ है और वो फौरन आपको स्ट्राइक भेज के बैन कर देंगे। और एक दफा आप वहां चले गए तो आप गलती से किसी ऐसे लिंक पे क्लिक कर दोगे जो आपके लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। बड़े बड़े एक्सपर्ट लोगों से भी गलती हो जाती है, इसीलिए मैं आपको यही रेकमेंड करूंगा कि आपको वहां नहीं जाना चाहिए। Dark web का एक और पहलू भी है। इस टाइम Dark web पे तकरीबन 1 लाख से ज्यादा वेबसाइट रजिस्टर हैं, जिसमें तकरीबन 15,000 ऐसी वेबसाइट हैं जो एक्टिव हैं। बाकी सारी वेबसाइट सीज हो चुकी हैं। वो इसलिए कि जब से Dark web इंटरनेशनल मीडिया पे हाईलाइट हुआ है या इस पे क्राइम रेशियो बढ़ गया है, तो इंटरनेशनल एजेंसीज वहां पे कस्टमर बन के जाती हैं और वेबसाइट को सीज कर देती हैं। वहां की हर वेबसाइट एक दूसरे से कनेक्टेड है। जब आपको एक वेबसाइट वहां मिल जाती है तो उसी के नीचे आपको दूसरी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। ये आपस में इंटरकनेक्टेड है। इसके अलावा और भी बहुत कुछ होता है वहां। वहां ना रिश्ते का लिहाज है, अजीब जानवरों जैसी जहनीत के लोग बैठे हैं वहां पे। मिसाल के तौर पर एक शख्स आएगा, वो किसी कैदी को पकड़ के लाएगा और आपकी आंखों के सामने उस जिंदा इंसान की खाल उधेड़ना शुरू कर देगा और ये सब कुछ लाइव चल रहा होता है। मान लो कि बहुत ही अजीब और जानवरों जैसी जहनीत के लोग वहां बैठे हैं। इसके अलावा वहां कुछ नहीं है। हाँ, एक चीज है जो वहां पर फुल एक्टिव है और वो है हैकर्स। वो बैठे हैं वहां पर आपको पकड़ने के लिए, आपको ब्लैकमेल करने के लिए। तो पीसी हो या mobile, Dark web search करना किसी भी सूरत पे सेफ नहीं है। आपकी जिस्मानी और आपकी ज़हनी सेहत के लिए वहां पे जाना किसी भी सूरत में सेफ नहीं है। आखिर में यही कहूंगा कि अपना और अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखें। इंफॉर्मेशन अच्छी लगे तो शेयर करें और सबसे जरूरी बात, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।